20 tysięcy miesięcznie. Tyle zarabia specjalista od
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Sumit Rathi और आप सभी मेरे साथ हैं आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है EduRathi IAS। आप सबका स्वागत करते हैं। एक रिक्वेस्ट करूंगा गाइज, प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि सारे लोग जो हैं वो जल्दी से हमारे साथ में जुड़ सकें और हमारे साथ सेशन जो है उसमें हम आगे बढ़ सकें। ठीक है, शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के हमारे सेशन की। वैसे मैं बता दूं करंट अफेयर ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, आपकी वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हो। English का हो चुका है, Hindi का भी हो जाएगा और बस ये जो प्रोसेस है जल्दी अपनी सेट हो जाएगी। उसके बाद में जब भी आप, अ, करंट अफेयर देखोगे ना, उससे पहले आपके पास करंट अफेयर जो है वो आपकी ऐप पे updated होगा। चलिए एक बार आप लोग भी शेयर कर दीजिए, मैं भी एक बार शेयर कर देता हूँ so that everybody can come and join the session, सारे लोग आ सकें, क्योंकि लोगों को पता नहीं है कि अभी ये क्लास हम कर रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि प्लीज़ आप दो जगह हैं, ये दो प्लेटफॉर्म है, मेरे साथ जरूर जुड़िएगा। ये हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है and this is our Instagram Sumit dot Rathi zero three and Sumit Rathi official, ये दोनों जगह पे आप प्लीज़ फॉलो ज़रूर कीजिए। पहला जो टॉपिक है जिस पे हम बात करने वाले हैं वो है इंडिया का 250 मिलियन डॉलर का एग्री क्रेडिट बूस्ट जो हमने केन्या को दिया है। ठीक है, अभी केन्या के जो प्रेसिडेंट है वो भारत की यात्रा पे आए हुए हैं और इस यात्रा के दौरान भारत ने ना यार 250 मिलियन डॉलर का एक लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है।
एलओआई दिया है। एलओआई का मतलब क्या होता है दोस्तों? Line of sorry LO line of credit बोलते हैं इसको, ठीक है, एलओसी हो गया वैसे ही। तो लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब क्या होता है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं। इट्स काइंड ऑफ लोन, ये एक प्रकार का लोन होता है जो हम देते हैं, लेकिन इसका उद्देश्य क्या होता है कि ये एक पर्टिकुलर सेक्टर से एसोसिएट है, जैसे एग्रीकल्चर से एसोसिएट है ये। तो ये 250 मिलियन डॉलर जो है वो केनिया को किसमें खर्च करने हैं? एग्रीकल्चर में। और ये केन्या खर्च किसके साथ करेगा? भारत के साथ। मतलब भारत ने ही ये कहा है केनिया को कि हम 250 मिलियन डॉलर का आपको लोन देते हैं और ये लोन जो आपको दिया गया है आप चुकाते रहना, लेकिन इस लोन के लिए जो भी आप खरीदारी करोगे वो केवल भारत से ही करोगे। इस प्रकार के सिस्टम को हम क्या कहते हैं दोस्तों? इस प्रकार के सिस्टम को हम कहते हैं लाइन ऑफ क्रेडिट। तो ये लाइन ऑफ क्रेडिट जो है अभी भारत ने दी है और इससे यार पूरी पूरी उम्मीद है कि जो केन्या का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसको काफ़ी अच्छा बूस्ट मिलेगा। तो इसीलिए दोस्तों आज हम इस टॉपिक को पढ़ रहे हैं, आज इस टॉपिक को हम डिस्कस कर रहे हैं। तो पर्पज़ यही है, ठीक है, कि देखते हैं इस टॉपिक के अंदर में वो क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या रिलेशन है भारत के केन्या के साथ में, किस प्रकार के संबंध है, तो उन सारी चीज़ों को यहाँ पर हम आपके साथ में अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है, जल्दी से। सो, ये आया हुआ टॉपिक है, देख सकते हो, इंडिया अनाउंस 250 million line of credit to the Kenya in the agriculture sector. GS paper दो, बिकॉज इसके अंदर में हम इंटरनेशनल रिलेशन की बात करते हैं, बात करते हैं, भारत और उसके पड़ोसी देश, हमारे द्विपक्षीय संबंध कैसे हैं, हमारे बहुपक्षीय संबंध अलग-अलग देशों से कैसे हैं, ठीक है, उनके बारे में हम यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, चर्चा करते हैं। तो भारत ने 250 million dollar line of credit जो है वो केन्या को दिया है, इसीलिए ताकि वो अपना एग्रीकल्चर जो है उसको मॉडर्नाइज कर सके, अपने कृषि को वो आधुनिक कर सके, इसलिए हमने 250 मिलियन डॉलर दिए हैं। अच्छा दोस्तों, इसके अलावा और भी कई सारे ऐसे द्विपक्षीय समझौते हैं जिन पे हस्ताक्षर किए गए हैं। जैसे मैं बात करता हूं तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो केन्या के प्रेसिडेंट हैं, दोनों ने कई सारे मुद्दों पर, जैसे अगर हम बात करें डिफेंस के ऊपर बातचीत की है, ठीक है, व्यापार के ऊपर बातचीत की है, ऊर्जा के ऊपर बातचीत की है, डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये आप समझ रहे हैं डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो भारत में है, ठीक है, आप देखिए भारत में आधार, डिजी लॉकर, ठीक है, यूपीआई, ये भारत का डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है भैया जो हमने क्रिएट किया है, ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर। आप मैं बता दूं दुनिया के बड़े-बड़े देश भारत के इस डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का लोहा मान रहे हैं, है ना। तो भारत ने कहा कि यार ठीक है, इन मुद्दों पर भी ठीक है, हम 250 मिलियन डॉलर तो आपको दे ही रहे हैं, खेती अपनी आप मॉडर्नाइज कीजिए, हम आपके रिलायबल पार्टनर हैं, हम चाइना की तरह नहीं है कि आपको डेट ट्रैप में फंसा लेंगे, तो हम एक रिलायबल पार्टनर है, बट हम कह रहे हैं कि यार आप इन बिन मुद्दों पर भी हमसे बातचीत कर सकते हो, health care, digital public infrastructure, है ना। सो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केन्या के राष्ट्रपति विलियम समोई समोई रूतो रक्षा, व्यापार, ऊर्जा, डिजिटल सार्वजनिक बुनियादी ढांचे और स्वास्थ्य सेवा सहित विभिन्न क्षेत्रों में द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं। प्यारे बच्चों, हिंदी और इंग्लिश दोनों कंटेंट आपकी वेबसाइट पे मिलने हैं, मिलने लग गए हैं, आप जाके देखेंगे, ठीक है, they are in the very much like जो बिल्कुल हाईएस्ट कंटेंट क्वालिटी होती है वहां पे मिल रहा है, तो वहां पे जाके आप इन चीजों को पढ़ सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं, मतलब कॉपी पेस्ट करके आप रख सकते हैं। अच्छा, दूसरी बात कर रहे हैं, साइन हुए हैं कई सारे हस्ताक्षर पर समझौते में, कई सारे पैक्ट साइन हुए हैं, वो कौन कौन से हैं? तो पांच पैक्ट यहाँ पे साइन हुए हैं दोस्तों दोनों नेशंस के बीच में, ठीक है। वो पांच पैक्ट कौन कौन से हैं, किन किन मुद्दों पे हैं? तो पहला पैक्ट हुआ है दोस्तों स्पोर्ट्स के ऊपर, है ना, खेलकूद पे। दूसरा हुआ है शिक्षा के ऊपर, तीसरा हुआ है डिजिटल सॉल्यूशन के ऊपर। पांच समझौतों के अंदर में जो समझौते हुए हैं वो शिक्षा के ऊपर हुआ है, खेल पर, डिजिटल समाधान क्षेत्रों जैसे पांच मुद्दों के ऊपर में हस्ताक्षर यहाँ पे हुए हैं। साथ साथ में एक ज्वाइंट विजन डॉक्यूमेंट भी यहाँ पे बाहर निकल के आया है, किसके ऊपर? इंडियन ओशियन रीजन। क्योंकि केनिया की बात करें दोस्तों, ठीक है, तो केनिया जो है हमारा मरीन टाइम नेबर है, ठीक है, समुद्र से इधर से जाते हैं, ठीक है, भारत, ये भारत है हमारा दोस्तों, ठीक है, दिस इज अवर प्यारा भारत। तो इधर जो है यहाँ अफ्रीका है, तो अफ्रीका के अंदर में केनिया पड़ता है, तो हम मरीन टाइम नेबर कहते हैं इसको हम। तो जॉइंट स्टेटमेंट आया हिंद महासागर क्षेत्रों में समुद्री जुड़ाव बढ़ाने के लिए एक संयुक्त दृष्टि दस्तावेज का भी अनावरण यहां पर किया गया है। अच्छा, दोनों ने कुछ कंसर्न्स भी यहां शेयर किए हैं। पिछले साल अगर हम बात करें, ठीक है, पता नहीं एग्जैक्टली पिछले साल की बात है कब की बात है, भारत के दो इंडियन सिटीजन्स थे जो केन्या में मिसिंग्स थे। ये जुलाई की बात है पिछले साल की, नाम था जुल्फिकार अहमद खान और जायद समी किदवई, दो लोग थे ये, ठीक है, जुल्फिकार अहमद खान और जायद समी किदवई, ये अचानक से ना केनिया में गायब हो गए, है ना। रिपोर्ट्स के अंदर बताया गया है कि इनको यार अबडक्ट किया गया था, ठीक है, और बाद के अंदर में ना इनको मार दिया गया था, है ना। और इसको अबडक्ट करने और मारने के अंदर में यहाँ की जो डायरेक्टोरेट ऑफ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है, जैसे हमारी सीबीआई है, ऐसे इनकी जो डायरेक्टोरेट ऑफ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है उन्होंने इनको अबडक्ट किया था और फिर बाद में मार दिया। रिपोर्ट में अपहरण की संभावना और विघटित आपराधिक जांच निदेशालय इकाई की कथित संलिप्तता का सुझाव भी दिया गया, मतलब वो संलिप्तता है उनकी, मतलब वो इसमें इन्वॉल्व है, ठीक है, ये बात हुई है। इसके अलावा डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर कॉर्पोरेशन पे बात हुई है। मैंने बताया भारत के पास में बहुत बढ़िया डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे वो मैंने बताया यूपीआई वाला हमारा सिस्टम हो, आधार वाला सिस्टम हो, ठीक है, हमारा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का हो, तो ये सिस्टम भारत का बहुत मजबूत है। तो इंडिया ने कहा कि अब देखो दुनिया आ रही है हमारे पास में, लेकिन हम जो है आपके रिलायबल डेवलपमेंट पार्टनर है, इंडिया जो है वो बहुत भरोसेमंद पार्टनर है, और इसीलिए हम चाहते हैं कि आप हमारे इस डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ में जुड़ सकते हो, हम इसकी सुविधाएं भी आपको प्रदान कर सकते हैं। साथ साथ जो 250 मिलियन डॉलर की बात मैंने बताई, हमने दिए हैं इनको कि भैया जाओ अपनी खेती को मजबूत कर लो, जाओ जी लो अपनी जिंदगी, है ना। केन्यन साइड जो है उन्होंने भी कहा है दोस्तों, they offered land to for farming to Indian companies under the cooperative model. बदले में उन्होंने भी यार कहा है केन्याई पक्ष ने कि आप भी आओ और भारतीय लोग, भारतीय कंपनियां केनियन धरती के ऊपर में खेती कर सकती है कॉर्पोरेटिव, कॉपरेटिव मॉडल के तहत में, जिसको हम सहकारी मॉडल कहते हैं, ठीक है। साथ साथ में केन्या जो है उन्होंने कहा है कि हम इंडिया का जो पेमेंट सिस्टम है यूपीआई, उसमें भी हमारा इंटरेस्ट है, बड़ा मजेदार सिस्टम है वहां पे।
दोनों ने काउंटर टेररिज्म कॉपरेशन पे बात की है, आतंकवाद विरोधी सहयोग की बात की। दोनों देशों ने माना है कि टेररिज्म जो है, आतंकवाद जो है, वो एक बहुत बड़ी और एक गंभीर सीरियस ग्लोबल प्रॉब्लम है। और दोनों ने कहा कि भाई काउंटर टेररिज्म कॉपरेशन जो है, आतंकवाद विरोधी सहयोग जो है, इसको बढ़ाने की आवश्यकता यहां पर है। डिफेंस के ऊपर में भी बातचीत हुई है दोस्तों। Deliberate deliberation on defence cooperation, जैसे बात करें मिलिट्री एक्सरसाइज पे बात हुई है, किस प्रकार से एक दूसरे के बीच में सैन्य अभ्यास जो है उसको बढ़ाया जाएगा, किस प्रकार से कैपेसिटी बिल्डिंग की जाएगी, क्षमता निर्माण किया जाएगा, and linking defence industries of both the countries, है ना, दोनों देशों की जो हमारी डिफेंस इंडस्ट्री है, रक्षा उद्योग है, उनको हम कैसे जोड़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों appreciation for the appreciation for the concluded MOU between Goa Shipyard Limited and Kenya Shipyard Limited in defence cooperation. Bharat के अंदर में जो एक गोवा शिपयार्ड लिमिटेड है जो बेसिकली शिप डेवलप करता है, ठीक है, भारत की आ, जो आपकी नेवी की जो बहुत सारी, चाहे वो आप बात कर लो शिप्स की बात कर लो, वेसल्स की बात कर लो या सबमरीन की बात कर लो, है ना, तो वो यहाँ पे बनते हैं, रिपेयर होते हैं। तो इन दोनों के बीच में भी आपस में डिफेंस कॉपरेशन भी यहाँ पर साइन हुआ है। साथ साथ दोस्तों देखो, केन्या की और भारत के रिश्तों की मजबूती के पीछे सबसे बड़ा जो फैक्टर है वो है दोस्तों भारतीयों का मौजूद होना। आपको पता है केन्या में अप्रोक्सीमेटली अस्सी हजार इंडियंस हैं, अस्सी हजार इंडियंस केरला के अंदर, सॉरी केन्या के अंदर है जो भारतीय हैं और वो केन्या में रहते हैं। ये भारत की सबसे बड़ी ताकत है, इंडिया की सबसे बड़ी सॉफ्ट पावर यही है दोस्तों आज के टाइम पे। पता है आप दुनिया का कोई सा भी देश उठा लो, ठीक है, ऐसा कोई देश नहीं मिलेगा जहां पर इंडियन डायस्पोरा आपको ना मिले। और यही है जो भारत के संबंध जो है बाकी देशों के साथ में मजबूत भी करता है और यही भारत की एक सॉफ्ट पावर का प्रतीक भी है दोस्तों। अब बात करते हैं इनविटेशन फॉर इंडियन इन्वेस्टमेंट। अब जब भारत ने इतना सब कुछ किया है तो केनियन प्रेसिडेंट रूटो जो हैं उन्होंने भी इंडियन कंपनीज को इनवाइट इनवाइट किया कि भैया आप भी आइए और आप हमारे देश के अंदर आके इन्वेस्ट कीजिए, आप खेती में इन्वेस्ट कीजिए, स्वास्थ्य में हरित ऊर्जा बनाइए, हमारे यहाँ पर हरित गतिशील क्षेत्रों के अंदर में हमारे यहाँ बहुत सारे अवसर हैं, तो आप आइए और उनके ऊपर में आकर आप क्या करिएगा दोस्तों, इन्वेस्ट कीजिएगा। ये इन्विटेशन दिया है केनियन प्रेसिडेंट ने भी, है ना। साथ साथ में उन्होंने भारतीय का जो सहयोग हुआ है, आज तक भारतीयों ने जो सहयोग दिया है अलग अलग सेक्टर के अंदर केन्या की जो हमने सहायता की है, उन्होंने उनकी थैंक उनका थैंक यू कहा है कि भैया आपके भारत के सहयोग की वजह से हम बहुत आगे आ पाए हैं, ठीक है। अब समझते हैं दोस्तों कि ये जो, ठीक है, ये तो बहुत सुनहरी पिक्चर हमने देखी, ठीक है, दस बारह पॉइंट डिस्कस हुए, उन्होंने थैंक यू बोला, भारतीय कंपनियों को इनवाइट किया, इंडिया ने लाइन ऑफ क्रेडिट दिया, ठीक है, लंबी रिलेशन हमें लग रही है। तो हम देखते हैं भारत का और केन्या का द्विपक्षीय संबंध कब से है। देखो इंडिया और केन्या की बात करें तो भारत मानता है कि केन्या हमारा मरीन टाइम नेबर है, हमारा समुद्री पड़ोसी देश है, और दोनों के बीच में बहुत ही हमारे स्ट्रांग और डाइवर्स पार्टनरशिप है दोनों देशों के बीच में, ठीक है। अगर हम बात करें तो दोनों का ट्रेड बहुत अच्छा है, दोनों के बीच में इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी है, और पीपल टू पीपल इंटरेक्शंस की अगर हम बात करें, लोगों की आपस में इंटरेक्शन जो है वो भी बहुत मजबूत और बहुत बढ़िया है।
ये जो हिस्टोरिकल टाइज है, it include the establishment of office of commissioner for British East India resident in Nairobi 1949। देखो यार, ये केनिया जो है वो भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हो गया था, बट केनिया जो है वो आजाद नहीं हुआ था। वो तब भी दोस्तों किसके अंडर में था? ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में था, ठीक है, अंग्रेजों की एक कॉलोनी था वो। तो जब भारत आजाद हो गया था तो हमने 1948 के अंदर में नैरोबी के अंदर में इंडिया का एक, इंडिया का जो ऑफिस ऑफ कमिश्नर है वो हमने एस्टैब्लिश कर दिया था। उन्नीस सौ तिरसठ में केनिया आजाद हुआ। जब केनिया आजाद हुआ दोस्तों तो हमारा हाई कमीशन हमने नैरोबी के अंदर में एस्टैब्लिश किया, ठीक है, समझ में आई बात। तो केनिया में आज हमारा हाई कमीशन है। साथ साथ में अगर हम बात करें तो हमारा असिस्टेंट हाई कमीशन कहां पर है? मुंबासा, एक और सिटी है, ठीक है, मुंबासा। तो आज अगर हम देखें तो इंडियन हाई कमीशन तो है ही है, साथ साथ हमारा असिस्टेंट हाई कमीशन जो है वो भी मुंबासा के अंदर स्थित है, ठीक है। तो केन्या के साथ संबंध कुल मिला के हमारे बहुत अच्छे हैं। उसके बाद हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट थे S Radhakrishnan ji, doctor S Radhakrishnan ji, उन्होंने जुलाई 1956 के अंदर में विजिट किया था किसमें दोस्तों? यहां उन्होंने भी केनिया का जो इंडिपेंडेंस सेलिब्रेशन हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ में, जब इन्होंने आजादी का जश्न मनाया था, उस समय भारत की प्रधानमंत्री हुआ करती थी इंदिरा गांधी, ठीक है। तो वो इंदिरा गांधी थोड़ी ना थी, Indian Gandhi, Indira Gandhi attended the Kenya independence celebration 1963 has contributed, ठीक है, बायलैटरल रिलेशनशिप, ठीक है। तो 1963 के अंदर में श्रीमती इंदिरा गांधी गई थी यहाँ पे, है ना, वो बाद में बनी थी, बट हाँ उन्नीस सौ तिरसठ में जो इनका सेलिब्रेशन इन्होंने किया था उसके अंदर में इंदिरा गांधी ने पार्टिसिपेट किया था, उस टाइम पे वो प्राइम मिनिस्टर नहीं थी। अब 2016 के अंदर में अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक स्टेट विजिट हुई थी, है ना, जुलाई 2016 के अंदर में। उसके बाद में केनिया और भारत के संबंध के अंदर में ना एक नया मोमेंटम मिला है, समझ में आई बात। तो जुलाई 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केन्या की जो राजकीय यात्रा थी उसमें एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित हुआ है दोस्तों। इससे दोनों देशों के बीच में द्विपक्षीय साझेदारी को नई गति प्राप्त हुई है। अब देखोगे ना आप दोस्तों यहां पर तो कुछ भी ऐसी चीज नहीं है यहां पर जो आपको हिंदी और इंग्लिश में कंफ्यूजन पैदा करे। तो ये जो लैंग्वेज वाला बैरियर है ना दोस्तों, वो मैंने बिल्कुल ही आपका रिमूव कर दिया है। अब समझते हैं दोनों देशों के बीच में बायलेटरल ट्रेड कितना है, द्विपक्षीय व्यापार, ठीक है। तो द्विपक्षीय व्यापार ये है दोनों के बीच में, है ना, आप देख सकते हो ये पहले आ गया थोड़ा सा related search, but this is द्विपक्षीय व्यापार हमारा दोनों देशों के बीच में कितना है। एक्सपोर्ट देख सकते हो आप, तो अभी वर्तमान में जैसे 2022 20 21 का डेटा है तो आप देखोगे तो इतना एक्सपोर्ट है, ठीक है, इतना एक्सपोर्ट है। हमारी ग्रोथ जो है वो नेगेटिव में चल रही है। Share of India's export, Bharat के एक्सपोर्ट का हम 0.6% एक्सपोर्ट करते हैं किसको दोस्तों, केनिया को, ठीक है। समझ में आ रही बात दोस्तों, ये रुपीस जो है वो करोड़ में है, ठीक है, this in the crore. तो ये आपको पूरा का पूरा डेटा देखने को मिल जाएगा। ट्रेड बैलेंस जो है वो टोटली किसके फेवर में है, इंडिया के फेवर में है, क्योंकि इंपोर्ट जो है हम बहुत कम करते हैं केनिया से, एक्सपोर्ट हमारा केनिया को क्या है दोस्तों, ज्यादा होता है। ये बायलेटरल ट्रेड है।
अब दोस्तों रही बात यहां से कुछ ऐसे मुद्दे जो यार आपको खुद से देखने चाहिए, तो आपको कुछ नहीं करना, बस आपको जाके मैप उठाना है, केनिया की तरफ देखना है कि उसकी लोकेशन कहाँ है, उसकी ज्योग्राफी क्या है, आसपास कौन से देश हैं, कौन सी बड़ी लेक है, कौन सी बड़ी वाटर बॉडी उसमें है, या किस वाटर बॉडी से उसका एरिया लगता है, ये सारी चीजें जो है वो आपको केनिया के बारे में देखनी है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों प्रीलिम्स में, सर पीटी में क्या इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के हिसाब से कौन सी चीज यहाँ पे महत्वपूर्ण है। तो आप देखिएगा दोस्तों प्रीलिम्स में आप समझिए इंडिया और केन्या के रिलेशन कैसे हैं, इससे सवाल आ सकता है। ट्रेड और इन्वेस्टमेंट कितना है दोनों देशों के बीच में, व्यापार हम कितना करते हैं। दूसरा, केन्या और भारत का रिश्ता जो है, या केन्या के लिए भारत और भारत के लिए केन्या कितना इंपॉर्टेंट है। These are the important topic for the prelims and prelims में सारी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं। मेंस का एक बढ़िया सवाल मैं आपके समक्ष रखूंगा। मेंस का क्वेश्चन क्या है? Discuss the evolution and current status of India Kenya bilateral relation, highlight key historical milestone, diplomatic initiatives and area of cooperation. ठीक है, आपको क्या करना है कि किस प्रकार से भारत और केनिया के बीच में द्विपक्षीय संबंध जो हैं वो इवॉल्व हुए हैं, किस प्रकार से वो ऊपर उठे हैं। साथ साथ में जो हिस्टोरिकल माइलस्टोन हमने सेट किया है, आज तक हमने क्या अचीव किया है दोनों देशों ने, हमारे क्या क्या एक दूसरे के डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव्स रहे हैं और किन किन एरियाज के अंदर में हमारे आपसी संबंध जो हैं वो बहुत बेहतर है। इन मुद्दों के ऊपर में हमें क्या करनी है दोस्तों, चर्चा करनी है। ये हमारा मेंस स्पेसिफिक टॉपिक है। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा वो है COP 28, pledge to triple nuclear capacity by 2050। देखो कॉप 28 के अंदर में हमने शपथ ली है दोस्तों, ठीक है, क्या हम अपनी जो न्यूक्लियर एनर्जी है उसको 3 गुना करेंगे, ट्रिपल करेंगे बाय 2050। ये कॉप 28 की बैठक अभी पता है आपको दुबई के अंदर हुई है, है ना। और कॉप का मीनिंग क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। किसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी है? यूएनएफ ट्रिपल सी की, ठीक है, United Nation Framework Convention climate change, जिसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? क्लाइमेट चेंज को रोकना। और क्लाइमेट चेंज को आप कैसे रोकोगे दोस्तों? ठीक है, क्लाइमेट चेंज को आप रोक सकते हो दोस्तों जब आप ग्रीन हाउस गैस को कम करोगे। ग्रीन हाउस गैस को कम करना पड़ेगा, तब ग्रीन हाउस गैस कम होगी, तब क्या होगी दोस्तों? ग्लोबल वार्मिंग कम होगी और उसकी वजह से जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है वो नहीं होगा। अगर आपको ग्रीन हाउस गैस को कम करना है तो आपको एक काम करना पड़ेगा, आपको फॉसिल फ्यूल जो है उसका इस्तेमाल कम करना पड़ेगा, जीवाश्म ईंधन का। ये कब होगा? जब आप ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ोगे। और ग्रीन एनर्जी कौन सी होती है दोस्तों? रिन्यूएबल जो एनर्जी है हमारी, जैसे सोलर ऊर्जा, विंड एनर्जी, ये सब रिन्यूएबल एनर्जी है, बायोगैस, बायोमास से मिलने वाली। साथ साथ में अगर हम बात करें दोस्तों तो जो आपकी न्यूक्लियर एनर्जी है ये भी आपकी अपने आप में क्लीन एनर्जी मानी जाती है। क्लीन है बट ये रिन्यूएबल नहीं है। रिन्यूएबल का मतलब है नवीकरणीय।
सूरज की ऊर्जा आप इस्तेमाल करोगे, कितनी बार भी इस्तेमाल करो, सूरज पे उसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा, है ना। आज जितनी ऊर्जा दे रहा है सूरज, कल फिर देगा। ऐसा नहीं कि तुमने एब्जॉर्ब कर लिया आज सूरज की ऊर्जा का, तुमने बिजली बना ली तो कल सूरज कम लाइट देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो रिन्यूएबल है, रिप्लेनिश होती रहती है। हवा से आज टरबाइन घूमी है, आपने बिजली बनाई, ऐसा नहीं कि कल हवा कम आएगी कि कल तुमने बिजली बना ली मेरी टरबाइन घुमा के, ठीक है, मेरी ऊर्जा से। तो ऐसी ऊर्जा जो बार बार अगले दिन फिर से आपको उतनी ही मात्रा में मिले, ठीक है, वो नेचुरल रिसोर्स जिनका रिप्लेनिशमेंट बहुत तेजी से होता है, they are the renewable energy. लेकिन यहां पर अगर मैं ग्रीन इसकी बात करूं न्यूक्लियर एनर्जी की, ये रिन्यूएबल नहीं है, नवीकरणीय नहीं है, बट हाँ ये ग्रीन एनर्जी जरूर है दोस्तों, है ना। तो अभी एक, एक कॉप 28 के अंदर में बातचीत हुई है और कई लोगों ने, ठीक है, साइडलाइन पे हुआ है काम, कॉप 28 के अंदर में नहीं कि कोई समझौता हुआ है, नहीं। कॉप जब भी ऐसी बैठक होती है ना, उसकी साइडलाइन में कई सारे ग्रुप वगैरह ऐसे मिलके ना इस प्रकार की शपथ लेते रहते हैं। तो उन्होंने प्लेज किया है क्या ट्रिपल करने का, उन्होंने कहा न्यूक्लियर एनर्जी को भाई 3 गुना कर देंगे हम 2050 तक। भारत इसमें हिस्सेदार नहीं है, ठीक है, मैं बता देता हूं। यूएस ने इसको प्रपोज किया, अमेरिका ने इसको प्रपोज किया है, अमेरिका और यूरोपियन नेशन है जो इस मुद्दे को आगे लेके आ रहे हैं। अब उनके पीछे भी हो सकता है उनका हिडन इंटरेस्ट हो, है ना। देखिए दोस्तों, अगर आप न्यूक्लियर एनर्जी को 3 गुना करोगे, ट्रिपल करोगे 2050 तक, तो जाहिर सी बात है पूरी दुनिया के अंदर में ग्रीन हाउस गैस का एमिशन तो कम होगा, ये बात तो श्योर है। लेकिन आज अगर आप न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की बात करते हो, परमाणु तकनीक की बात करते हो, तो या तो वो अमेरिका के पास में है या इन पश्चिमी देशों के पास में है, है ना। तो उससे तो फिर यही सुदृढ़ होंगे ना, यही मजबूत होंगे, इनकी टेक्नोलॉजी लोग खरीदेंगे, ज्यादा बिकेगी। तो यहां पर भी मुझे लग रहा है इनका कमर्शियल एंगल है जिनकी वजह से इनको प्रमोट करें। इंडिया ने कहा कि भाई हम ज्वाइन नहीं करेंगे, लेकिन भारत के अंदर में जो कई सारे लोग हैं जिनका मानना है कि इंडिया को इसको ज्वाइन करना चाहिए था, अगर हम इसको ज्वाइन करते तो कल को होके जो एनएसजी ग्रुप है, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप, उसकी मेंबरशिप के प्रति हम ज़्यादा मतलब एक स्ट्रॉन्ग दावेदार जो है हम उनके बनते। तो ये टॉपिक आया हुआ आप देख सकते हो दोस्तों The Hindu में, COP 28 summit, 22 nation including US commit to triple nuclear capacity by 2050। तो कुल मिला के 22 देश ऐसे हैं जिन्होंने, जिसमें यूएस भी शामिल है, जिन्होंने कमिट किया है कि वो 2050 तक जो न्यूक्लियर एनर्जी है उसको वो 3 गुना कर देंगे, ट्रिपल कर देंगे न्यूक्लियर एनर्जी को। जीएस पेपर 3, environment pollution, degradation, climate change, clean energy, ठीक है, गवर्नमेंट प्लान एंड पॉलिसीज, है ना, जीएस पेपर 3 का मुद्दा है ये। अट्ठाईस बीस कंट्रीज जो हैं उन्होंने, मोर देन 20 कंट्रीज जो हैं, they aim to achieve net zero emission by pledging to triple global nuclear install capacity by 2050 at COP 28। तो ये सारे देश है जिन्होंने प्लेज किया है, यहाँ पे भी आप पढ़ सकते हो 22 नेशन है। तो 22 यहाँ पे आप कहोगे सर 22 है और यहाँ पे 20 है, तो मैं ये इसलिए कह रहा हूं 22 में से 20 ऐसे हैं जिन्होंने बोल रखा है कि हम 2050 तक नेट जीरो पहुंच जाएंगे। ये वो देश हैं जो यूरोपियन देश हैं।
ठीक है, led by the United State. अब इनको हेड कौन कर रहा है दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका जो है वो नेतृत्व कर रहा है। इसमें फ्रांस, यूके, जापान, कनाडा, दक्षिणी कोरिया, यूक्रेन सहित 22 और देश हैं जिन्होंने कहा कि भैया हम 2050 तक अपनी परमाणु क्षमता को 3 गुना कर देंगे। ठीक है, साथ साथ में जो गोल है it also recognise the crucial role, है ना। ये कह रहा है कि यार जो 1.5 डिग्री का हमने टारगेट सेट किया हुआ है, हमने कहा कि 1.5 डिग्री से लेकर हम 3 डिग्री सेल्सियस के बीच में हम क्लाइमेट चेंज को रोक देंगे। 1760 में जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हमारा शुरू हुआ था, औद्योगिक क्रांति जो शुरू हुई थी, और हमने उसमें फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल करना जो शुरू किया था, उसकी वजह से जिस प्रकार से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जिस प्रकार से हमारे यहाँ पर परमाणु, जिस प्रकार से हमारे यहाँ पे जो, ठीक है, जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, उसको रोकने के लिए आप समझिएगा कि परमाणु ऊर्जा जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। इसमें चाइना, रशिया जो है उन्होंने इसको साइन बिल्कुल भी नहीं किया। चाइना और रशिया इससे बाहर रहे हैं, इंडिया भी इससे बाहर है, ठीक है। Although they have the world fastest growing and most ambitious nuclear power programs. अगर आप रशिया की बात करो, चाइना की बात करो, तो ये दुनिया में ना मेजर खिलाड़ी हैं, बड़े खिलाड़ी हैं यार न्यूक्लियर पावर के। इन्होंने बहुत एम्बिशियस टारगेट रखे हुए हैं, बहुत बड़े बड़े। तो इनके अगर आप टारगेट देखोगे इन दोनों देशों के बहुत महत्वाकांक्षी परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम है इनके, बट दोनों ही चीन और रूस इससे क्या रहे हैं, बाहर रहे हैं, और भारत भी इससे क्या रहा है दोस्तों, बाहर रहा है। साथ साथ दोस्तों अब इस चीज को आगे बढ़ाया जाएगा। अभी इन्होंने तो प्लेज ली, अभी शपथ ली है, तो अब इस पे और ज्यादा बैठकें होंगी। इसीलिए जो international energy, atomic energy agencies हैं, उन्होंने अनाउंस किया है कि अगले अभी सितंबर के अंदर में, नेक्स्ट ईयर जो होगा, सॉरी मार्च के अंदर, ब्रसेल के अंदर में एक समिट की जाएगी, ठीक है। एक समिट होगी कहां पर दोस्तों, ब्रसेल में, ठीक है, न्यूक्लियर एनर्जी समिट के नाम से, ठीक है। और वहां पर ये इसके बारे में और ज्यादा बात करेंगे, ये क्या बात करेंगे, कैसे न्यूक्लियर हम इसको न्यूक्लियर एनर्जी को बढ़ा सकते हैं, किस प्रकार से न्यूक्लियर एनर्जी का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो जीवाश्म ईंधन फॉसिल फ्यूल का रिडक्शन होगा, है ना, किस प्रकार से एनर्जी सिक्योरिटी बढ़ेगी, किस प्रकार से हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बूस्ट करेंगे, तो वो सारे मुद्दे पर ये लोग बातचीत करने वाले हैं, है ना। अब बात करते हैं दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी और उसके महत्व के बारे में, परमाणु ऊर्जा और उनके महत्व के बारे में। न्यूक्लियर एनर्जी जो है ना वो बहुत एक क्लीन सोर्स है, क्लीन है लेकिन मैं मानता हूं नॉन रिन्यूएबल है, गैर नवीकरणीय है, मतलब एक बार खत्म हो गया तो फिर दोबारा आप इसका इस्तेमाल जो है नहीं कर सकते, है ना। लेकिन आज दुनिया के अंदर में अगर आप देखोगे तो जितनी बिजली बन रही है, जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है हमारी, उसका 10% जो है टोटल इलेक्ट्रिसिटी वो न्यूक्लियर एनर्जी से बन रही है। 370 गीगावाट के आसपास जो है यहाँ पर अलग अलग 31 देशों के अंदर में आप अगर देखोगे तो वो 10% बिजली जो है वो इसी से बना रहे हैं। अब इसको अगर आप 3 गुना कर दोगे मतलब 30% हो जाएगा, है ना। तो अभी है 370, इसका मतलब आप कम से कम 1000 गीगावाट पहुंचा दोगे इसको, है ना। 2050 तक आप 1000 गीगावाट, तो अगर आप 2050 को तक इसको 1000 गीगावाट तक पहुंचा दोगे तो अनडाउटली भाई साहब एक बात तो पक्की है कि इससे जो आपका शून्य उत्सर्जन गोल है, शुद्ध शून्य उत्सर्जन, नेट जीरो वाला जो गोल है, उसके अंदर में कई देशों को बहुत मदद मिलने वाली है। अब आपको पता है भारत ने भी टारगेट रखा है by 2070 India will achieve net zero. तो इसीलिए देखो इंडिया ने तो ये इसमें साइन नहीं किया, बट कई लोगों का मानना है, कई एक्सपर्ट का मानना है कि यार इंडिया ने यार ये ट्रेन मिस कर दी। एक तो ना केवल ये भारत का नेट जीरो टारगेट को हम उसके क्लोज जाते, साथ साथ इंडिया जो न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की Membership का एक दावेदार बन जाता अगर हम इसको साइन करते तो, ठीक है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की स्टडी में पता चला है कि अगर आप न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल करोगे, ठीक है, तो 70 बिलियन टन जो CO2 है, ठीक है, वो आप एमिट करने से रुक जाओगे, मतलब रोक लोगे आप उसको। International energy atomic study reveals that nuclear power has prevented nearly 70 billion ton of CO2 equivalent emissions over the last 50 year, sorry 50 सालों में उन्होंने कहा है कि लगभग लगभग हमने 70 बिलियन टन जितनी जो कार्बन डाइऑक्साइड जो है हमने कम एमिट की है just because of this nuclear power. अगर ये ना होती तो आज 70 बिलियन टन ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एटमॉस्फेयर के अंदर में होती। समझ में आ रही बात दोस्तों? ठीक है, तो इन्होंने ये भी कहा, आई के डायरेक्टर जनरल जो है अभी, ठीक है, इन्होंने कहा, राफेल मारियानो ने कहा है, राफेल मारियानो ने कहा है कि भैया अगर आप ये कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है जो कई देशों ने नेट जीरो वाले टारगेट रख रखे हैं ना 2050 तक के, उनको प्राप्त करने में आसानी होगी। ठीक है, इंडिया का स्टैंड क्या रहा है दोस्तों? देखो, भारत ने कभी से काम का, भारत ने कभी से एक बहुत सिंपल चीज रखी है, जैसे कॉप सत्ता अट्ठाईस की बैठक चल रही है तो जो कॉप 28 के अंदर होगा ना, भारत बस उस पर बात करेगा। अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा था हेल्थ सेक्टर में कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन को रिड्यूस करने के लिए एक प्लेज ली थी कई देशों ने। इंडिया ने कहा भाई हम नहीं जा रहे इसमें यार, ठीक है, हम सिर्फ बात करेंगे किसकी, हम कॉप प्रोसेस के तहत में जो होगा उस पर बात करेंगे, उसके साइड में जो चल रहा है हम उस पर ध्यान नहीं देंगे, ठीक है, इसीलिए तो साइड में चल रहा है। तो यही इंडिया का स्टांस था, ठीक है। इंडिया ने कहा कि कॉप प्रक्रियाओं के बाहर कुछ भी अगर इस प्रकार के गठबंधन हो रहे हैं तो हमारी जो पहले की पॉलिसी है हम उसी के हिसाब से उस पर ध्यान नहीं देंगे। हाँ, अगर कॉप के अनुरूप कुछ हो रहा है तो हम उस पर काम करेंगे, ठीक है। और इसीलिए यार इन्होंने, इंडिया ने अपना स्टांस बड़ा क्लियर रखा और भारत ने इस प्लेज के अंदर में हिस्सा नहीं लिया। लेकिन जो पुराने चेयरमैन थे एटॉमिक इंडिया के atomic energy, Indian atomic energy commission के, ठीक है, अनिल काकोदर, इन्होंने कहा है कि अगर भारत ये कर लेता है ना तो यार इंडिया की जो नीड है 2070 तक हमें भी तो अपना कार्बन नेट जीरो करना है ना, तो उसमें ये बहुत सहयोग दे देता, बहुत मतलब हेल्पफुल हो जाता है इसमें, है ना। और इंडिया का खुद का भी प्लान है, हम तो खुद भी सोच रहे हैं कि हम अपनी न्यूक्लियर कैपेसिटी को दुगना करें, तो इसीलिए हमने तो 8 नए रिएक्टर बना रहे हैं ना, और हमारा टारगेट है इतने मेगावाट जो है हम और ऐड करें। अभी हमारे देश के अंदर में 6780 मेगावाट जो है बिजली बन रही है न्यूक्लियर पावर से। हमारा खुद का टारगेट है हम इसको क्या करें, डबल करें। तो जब हमारा खुद का डबल का टारगेट है तो ट्रिपल में भी शामिल हो जाते हैं। तो ये काकोदर साहब का मानना है, पर्सनल व्यू है उनका, ठीक है। उन्होंने ये कहा कि अगर आप ऐसा करते ना, ठीक है, तो आप इंक्रीज करते दोस्तों किसकी, क्लीन एनर्जी की डिमांड, डिमांड को, ठीक है। इन्होंने ये भी कहा कि अगर आप ऐसा कर लेते तो कल होके हो सकता है न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जो है, एनएसजी जो है, उसकी आपको Membership मिल सकती थी। भारत कॉप 28 गठबंधनों में शामिल नहीं हुआ। काकोदर का मानना था कि सहयोग परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप में सदस्यता के लिए भारत के मामले को क्या करता, बढ़ावा दे सकता था। बट इंडिया ने कहा कि भैया हमारा रुख साफ है, भाई हम बस, हमारी नजर है बस सिर्फ चिड़िया की आंख पर, उस आंख के आसपास के हमें कोई मतलब नहीं है। हम बात करेंगे कॉप की, conference of sorry conference of parties के अंदर में United Nation framework convention climate change की कॉप 28 की बैठक में जो होगा हम उस पर ध्यान देंगे। उसके आसपास क्या चल रहा है भाड़ में गया, हमें उनसे कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? बताइए समझ आया कि नहीं आया? एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए दोस्तों, it's my humble request to all of you guys. एक बार जल्दी से कर दीजिए दोस्तों। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं रिलेटेड सर्च में। Nuclear power plant in India, Bharat के अंदर में न्यूक्लियर पावर प्लांट कहां कहां पे हैं, उनकी लोकेशन क्या है, भारत में परमाणु ऊर्जा संयंत्र और उनके स्थान, इस पे हम चर्चा कर रहे हैं। ठीक है, आपको देखना है कहां कहां पे है, लोकेशन कहां कहां पे है। तो ये बेसिकली हो गया ज्योग्राफी के अंदर में मैप का पोर्शन, और ये उनके लिए ज्यादा जरूरी है जो अभी मेरे साथ बहुत जल्दी 20 तारीख से ज्योग्राफी ऑप्शनल पढ़ने वाले हैं, तो उसके लिए this is very very important. मैं बता देता हूं हाईलाइट प्रीलिम्स के अंदर में क्या पूछा सकता है सर, कॉप 28 के बारे में बताइए, इसकी मुख्य मुख्य बातें क्या है, जितना भी कॉप 28 में बातचीत हुई है सब देख लेना, है ना, एक क्लास कर लेंगे उस पर बाद में हम। साथ साथ में दोस्तों ये जो ट्रिपल न्यूक्लियर प्लेज है इसका क्या है, क्या सिग्निफिकेंस है, भारत ने क्या कहा इसके अंदर, ठीक है, और भारत के लिए क्यों ये महत्वपूर्ण थी। These are the things which are important for the prelims, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, मेंस का सवाल पे बात करते हैं सर, मेंस में कितना बढ़िया और कितना इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे। Assess the global impact of COP 28 pledge to triple nuclear capacity by 2050। भैया जो अभी प्लेज हुई है कॉप 28 की जो प्लेज हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो न्यूक्लियर कैपेसिटी को 3 गुना कर रहे हैं, आई बात समझ में? यूनाइटेड स्टेट इसको लीड कर, लीड कर रहा है। तो आपको क्या करना है, you have to evaluate India's decision to abstain from the commitment, its rationale in alignment with the COP principle and opportunities and challenges in India's nuclear energy expansion plan for the net zero goal by 2070। बहुत अच्छा और विस्तृत सवाल आपके लिए मैंने रखा है। देखो, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के नेतृत्व में 2050 तक परमाणु क्षमता 3 गुना करने की जो कॉप 28 की जो प्रतिज्ञा है उसके वैश्विक प्रभाव का आकलन करना है, प्रतिबद्धता से दूर रहने के भारत के निर्णय, कॉप सिद्धांतों के अनुरूप इसके तर्क और 2070 तक नेट शून्य लक्ष्यों के लिए भारत की परमाणु ऊर्जा विस्तार योजना के अवसरों और चुनौतियों पर प्रकाश डालने। ठीक है, ये हमारा आंसर राइटिंग है, ये हमारे आंसर राइटिंग की बात हम कर रहे हैं। और आंसर राइटिंग दोस्तों जो हमारी Membership है जो बच्चे Membership के माध्यम से हमारे साथ जुड़े हैं तो उसमें आंसर राइटिंग एक्सक्लूसिवली कराई जाएगी, ठीक है। हम डेली आंसर राइटिंग करेंगे और बैच अभी स्टार्ट होने वाला है दोस्तों 11 तारीख से। सारी शेड्यूल डिटेल मैं 10 तारीख को आपको, ठीक है, एक पर्सनल सेशन हम करेंगे, क्लोज ग्रुप सेशन करेंगे हम हमारे स्टूडेंट्स के साथ में, जो हमारे मेंबर्स हैं, जो हमारी जिन जिन जिन्होंने Memberships ली हैं उनके साथ में हम बातचीत करते हुए आप सभी को बताएंगे किस प्रकार से हमें आगे प्रोसीड करना है, ठीक है। वहां पर डेली आंसर राइटिंग हम कराएंगे, डेली कराएंगे, डेली, ओके। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है warmest decade in the history. अभी एक रिपोर्ट आई है, जो ये दशक है हमारा, दशक कौन सा दशक दोस्तों, अगर हम बात करें जो प्रेजेंट चल रहा था, ठीक है, 2010-11 से लेकर 2020 तक का जो ये दशक रहा है, ये कह रहा है कि अब तक का वार्मेस्ट डिकेड रहा है। ये 10 साल जो है अब तक के इतिहास में सबसे गर्म साल रहे हैं। रीजन क्या है दोस्तों इसका? रीजन ऑब्वियस सी बात है, reason is nothing but the climate change. भाई इसके अलावा और दूसरी कौन सी महामारी हो सकती है जिसकी वजह से हम ये कह रहे हैं कि वर्ल्ड वार्मेस्ट डिकेड रहा है इतिहास का? Because of the climate change, है ना। तो ये रिपोर्ट आई है दोस्तों, आपकी रिपोर्ट छपी है और खबर रिपोर्ट की छपी है कहां पर दोस्तों? The Hindu में। Warmest decade in the history saw drop in the deaths from extreme weather events, World Meteorological Organization WMO ने कहा है कि भैया 2011 से लेकर 2020 का जो दशक रहा है सबसे गर्म रहा है, लेकिन फिर भी यहां पर एक्सट्रीम इवेंट से मरने वाले लोगों की मौत जो है वो बहुत कम रही है, ठीक है, मतलब लोग मरे नहीं है उतने। अगर आप देखोगे ना तो लोगों की मृत्यु जो है वो उतनी यहाँ पे नहीं हुई है। जीएस पेपर 3, climate change, environment, pollution degradation और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। ग्लोबल क्लाइमेट 2011 और 2020 एक रिपोर्ट आई है डब्ल्यूएमओ की, ये पूरी अ डिकेड ऑफ एक्सेलरेशन, ये पूरी रिपोर्ट आई है। इसमें क्या बताया कि ये अपने आप में एक वार्मेस्ट डिकेड रहा है, सबसे गर्म दशक रहा है भैया, ठीक है, ये डब्ल्यूएमओ ने अपनी इस रिपोर्ट में बताया है। दूसरा कहा है कि economic loss versus death, although economic loss जो है हमारे आर्थिक लॉस जो है वो बढ़े हैं, ठीक है, क्योंकि एक्सट्रीम वेदर इवेंट होंगे, बहुत तेज बाढ़ का आना, अभी देखो चेन्नई का बुरा हाल किया हुआ है, अभी साइक्लोन आया है ना चेन्नई, एक तरफ हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ इस प्रकार की प्राकृतिक आपदा से पूरा शहर, पूरा मेट्रोपॉलिटन सिटी रुक जाता है। कल इसके ऊपर भी, भी हम एक, एक, एक डिस्कशन करेंगे। तो ये जो इकोनॉमिक लॉस हो रहे हैं इकोनॉमिक एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स की वजह से, तो इकोनॉमिक लॉस बहुत ज्यादा हो रहे हैं। बट अगर आप कंपेयर करोगे इन क्लाइमेटिक इवेंट की वजह से जो डेथ हो रही है, डेथ का नंबर जो है वो काफी कम है, मतलब लोग उतने मर नहीं रहे, मतलब we are taking the precautions, है ना, हम वो काम कर रहे हैं जिससे लोग आर्थिक नुकसान तो हो रहा है उसको हम रोक नहीं पा रहे हैं, लेकिन हाँ जो कैजुअलिटी है उनको हम रोक पा रहे हैं।
इसके पीछे एक कारण ये भी है कि हमारा जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है उसको हमने काफी इंप्रूव कर दिया है, प्रारंभिक चेतावनी सिस्टम है ना, इसकी वजह से भी हम पहले ही वार्न कर दे रहे हैं, अर्ली वार्निंग दे देते हैं भाई कि ऐसा ऐसा होने वाला है, फोरकास्टिंग कर देते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट हमारा बहुत अच्छा है, डीएम है ना, डिजास्टर मैनेजमेंट हमारी जो नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स और स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्सेज हैं वो बहुत तेजी से एक्टिव हो जाती हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम अच्छा है, कोई भी चीज़ होने से पहले साइक्लोन आ गया, हमने अर्ली वार्निंग दे दी कि भाई यहाँ यहाँ पे ठीक है ज़्यादा बारिश हो सकती है, हमारे अलर्ट होते हैं, रेड अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट, है ना, ये सब होता है ना। तो उससे कहा है कि यार ये जो मौत हुई है ये कम हुई है, इसी की वजह से हुई है। दूसरा, भारत की प्रिपेयर्डनेस जो है, तैयारी जो है, है ना, वो भी अच्छी हुई है, है ना। ना केवल हम समय से एडवांस में साइक्लोन को फोरकास्ट कर देते हैं, उनके बनने के सब सब हम पहले बता देते हैं, बल्कि उसके उससे निपटने के लिए हम तैयारी भी करके रखते हैं कि उनसे मान लो साइक्लोन आता है, कल को चक्रवात आएगा, बारिश आएगी, पेड़ टूटेंगे, ठीक है, सड़कें खराब हो जाएंगी, बिल्डिंगें उखड़ के, तो हम अपना रिस्पॉन्स क्या रखेंगे उसके लिए भी हम तैयार रहते हैं, ठीक है। तो हमारा जो चक, जो प्रतिक्रिया है वो बहुत अच्छी है, और जो भविष्यवाणी है, अर्ली वार्निंग, वो भी हमारा उन चीज़ों पे हमने जोर दिया जिनकी वजह से ऐसा हुआ है। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि जो ओजोन होल है उसकी बहुत ऐतिहासिक लेवल के ऊपर में रिकवरी हो रही है। जो ओजोन होल रिकवरी है वो अपने आप में ऐतिहासिक है, इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया, और ये पहली बार ऐसा हुआ है। जो ओजोन होल जिस प्रकार से डिप्लीट हो रहा था, जिस प्रकार से उसमें छेद होता जा रहा था ना, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बाद में, ठीक है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का सबको पता है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बाद में दोस्तों ये बहुत सफल प्रोटोकॉल है, दुनिया में सबसे सफल प्रोटोकॉल के अंदर में एक मानी जाती है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो कह रहा है उसके बाद में बहुत अच्छी रिकवरी हुई है, ठीक है, और बढ़िया मामला चल रहा है। फिर यहां पे बात हुई है ग्लेशियल थिनिंग की। ग्लेशियल थिनिंग मतलब अगर वार्मिंग ज्यादा है, अगर मान लो अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो जाहिर सी बात है जो हमारे ग्लेशियर है वो भी पिघल रहे होंगे। तो यहां पर ग्लेशियल वार्मिंग जो है, glacial world wide thinned by the approximately एक मीटर पर ईयर। हर साल जो हमारे ग्लेशियर है उनके अंदर एक मीटर बर्फ जो है वो पिघलती जा रही है। एवरेज है 2011 से 2020 के बीच, मतलब ऑलमोस्ट हर साल एक मीटर, तो ये 10 साल है तो 10 मीटर जो हमारे ग्लेशियर हैं वो पतले हो चुके हैं, चाहे वो ग्रीनलैंड के अंदर हो चाहे अंटार्कटिका के अंदर। ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका लगभग 48% जो है अपनी बर्फ जो है वो खत्म कर चुके हैं, उनकी इतनी सारी बर्फ जो है वो लॉस्ट हो चुकी है। क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट और भी देखे गए हैं। The report highlighted that human caused climate change increase risk from extreme heat event with heat wave causing the highest number of human casualties. अगर आप देखोगे तो ये जलवायु परिवर्तन जो है, इस जलवायु परिवर्तन में मानव जनित जलवायु परिवर्तन ज्यादा हो रहा है और इसकी वजह से दोस्तों आपको एक्सट्रीम हीट इवेंट देखने को मिल रहे हैं, जिनकी वजह से हीट वेव हो रही है और हीट वेव की वजह से दोस्तों आप देखोगे तो मानव कैजुअलिटी जो है वो ज्यादा हो रही है, आदमी बहुत ज्यादा मर रहे हैं।
फाइनेंशियल कमिटमेंट की बात कर रहे हैं हम दोस्तों, ठीक है, वित्तीय प्रतिबद्धता की बात हम कर रहे हैं। पब्लिक और प्राइवेट क्लाइमेट फाइनेंस जो है, मतलब अभी क्लाइमेट फाइनेंस मैंने बताया था, क्लाइमेट फाइनेंस का मतलब होता है वो पैसा, ठीक है, जो इसीलिए दिया जाता है कि जो क्लाइमेट चेंज से हो रहा नुकसान है उसकी भरपाई कैसे, उसका मिटिगेशन कैसे, उसका अडॉप्शन, अडेप्टेशन कैसे हो, अनुकूलन और शमन, उसको जो पैसा दिया जाता है उसको बोलते हैं आपका क्लाइमेट फाइनेंस। तो यहाँ पे बात हुई है जो क्लाइमेट फाइनेंस है, ठीक है, वो भी बढ़ा है, ठीक है, ऐसा नहीं है पहले नहीं आ रहा था क्लाइमेट फाइनेंस, बट अब यहाँ पे क्लाइमेट फाइनेंस भी सिग्निफिकेंटली बढ़ा है क्योंकि हमें वो क्लाइमेट ऑब्जेक्टिव को क्या करना है दोस्तों, अचीव करना है। क्लाइमेट फाइनेंस के टारगेट की बात करते हैं तो इस पे तो दोस्तों अभी थोड़े दिन पहले हमने बात ही की थी। क्लाइमेट फाइनेंस टारगेट जो है वो हंड्रेड बिलियन डॉलर का रखा हुआ है, लेकिन वो पूरा तो नहीं हो रहा ना, ठीक है, पूरा नहीं हुआ है ना। अभी दो दिन पहले इसके ऊपर बहुत डिटेल के अंदर हमने क्लास की है, लेकिन कह ये रहे हैं कि हाँ भाई वो इंक्रीज जरूर हुआ है। इंक्रीज क्यों हुआ है? क्योंकि हमें इस टारगेट को अचीव करना है, इसलिए क्लाइमेट फाइनेंस की आवश्यकता है। अब देख दोस्तों, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, डब्ल्यूएमओ एक स्पेशलाइज एजेंसी है यूएन के अंदर में, ठीक है, यूएन की जो स्पेशलाइज एजेंसी है उसमें से एक है ये। इसका काम क्या है? इंटरनेशनल स्तर पर मेट्रोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी और हाइड्रोलॉजी रिलेटेड फील्ड्स के अंदर में कॉपरेशन को प्रमोट करना। हिंदी में अगर मैं बात करूं तो मौसम विज्ञान, जलवायु विज्ञान, जल विज्ञान संबंधी क्षेत्रों के अंदर में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना, ये डब्ल्यूएमओ यानी कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन की क्या है दोस्तों, जिम्मेदारी है। एक विशेष एजेंसी है ये। डब्ल्यूएमओ को हमने मार्च 23 को एस्टैब्लिश किया था 1950 में, है ना, और ये एक स्पेशलाइज एजेंसी बनी थी यूनाइटेड नेशन की 1951 के अंदर। आज पूरी दुनिया में इस संस्था के साथ एक सौ इक्यानवे मेंबर लोग जुड़े हुए हैं दोस्तों, है ना, और ये मान के चलो यूएन की एक ऐसी बॉडी है जिसमें बहुत सारे सदस्य हैं, most subscribed UN specialise agency हम इसको कहते हैं। सर इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके उद्देश्य की बात करते हैं तो डब्ल्यूएमओ जो है इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों, to facilitate the exchange of meteorological information and promote international collaboration in the area of, ये मैंने अभी बताया, ठीक है, कि भाई क्लाइमेट में, वेदर में, वाटर रिलेटेड इन एरियाज के अंदर में आपका कॉपरेशन को प्रमोट करना, ये इसका क्या है दोस्तों, ऑब्जेक्टिव है। अब हम बात करते हैं प्रोग्रेस और सर्विसेज की, है ना, कौन कौन से प्रोग्राम ये चला रही है और कौन कौन सी सेवाएं दे रही है, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला प्रोग्राम जो यहां चल रहा है वो है global observing system GOS। WMO जो है it coordinate global observing system to collect and disseminate data on weather, climate and water. इसका काम है, ठीक है, कि क्लाइमेट, ये मौसम, जलवायु, ठीक है, और पानी जो है इनके ऊपर डेटा गैदर करती है और पूरी दुनिया के अंदर में वो डेटा आपको देंगी। ग्लोबल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम जीटीएस, ठीक है, facilitate the rapid exchange of meteorological and other environmental information among the member country. भाई ये जो वैश्विक दूरसंचार प्रणाली है इसके माध्यम से ये क्या करती है कि दुनिया भर के अंदर में जो मौसम संबंधी और एनवायरमेंट संबंधी जो सूचनाएं हैं वो मेंबर कंट्री जो एक सौ इक्यावन, इक्यानवे मेंबर है सबको पहुंचाती है। और भी कई प्रकार की क्लाइमेट सर्विसेज देती है, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए काम करती है दोस्तों ये ऑर्गेनाइजेशन। अर्ली वार्निंग सिस्टम किस प्रकार से आप बना सकते हो, ठीक है, किस प्रकार से आप जो हमारे रिडक्शन स्ट्रैटेजीज है उन पे काम कर सकते हो, नेचुरल डिजास्टर से अगर किसी प्रकार का रिस्क है तो आप उसको किस प्रकार से मिटिगेट कर सकते हो, इन सब के लिए संस्था काम करती है। साथ साथ ये global service, global framework network for service climate, climate service GFCS है ना, इसको भी ये लीड करती है। एक इंटरनेशनल इनिशिएटिव है जिसका उद्देश्य क्या है, quality and use of climate service world wide, ठीक है, improve the quality and service of the climate world wide. तो ये इसकी दोस्तों सारी की सारी क्या है, सर्विसेज जो ये प्रदान करती है। अब आते हैं रिलेटेड सर्च पे। इस मुद्दे में बात हुई है, इस टॉपिक में बात हुई है ओजोन होल की, तो मैं चाहता हूं ओजोन होल आपको पता होना चाहिए। ओडीएफ क्या होता है, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस क्या होते हैं, ओडीएस, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस क्या होती है। सिर्फ these are the things which you should look for, ये आपको पता होना चाहिए इनके बारे में, ठीक है। प्रीलिम्स स्पेसिफिक भी बात करते हैं सर। प्रीलिम्स में आपसे पूछा सकता है कि ये रिपोर्ट, इसकी हाईलाइट है ना, साथ साथ डब्ल्यू एम ओ के बारे में पूछ सकता है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या है। These are the things which can be asked to you. Mains की बात करते हैं सर। मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है यहाँ पे, ठीक है, आप देखिएगा मेंस का सवाल बहुत ज्यादा अच्छा और महत्वपूर्ण है in the present context. Examine the implication of the World Meteorological Organization report. Discuss the key findings related to the intensification of climate event, economic loss and advancement in the early warning system. विश्व मौसम विज्ञान संगठन की रिपोर्ट के निहितार्थ की जांच करें, जलवायु घटनाओं की तीव्रता, आर्थिक नुकसान और प्रारंभिक चेतावनी प्रणालियों में प्रगति से संबंधित प्रमुख निष्कर्षों पर चर्चा करें, ठीक है। So this is the topic, examine the implications of World Meteorological Organization. भाई अभी रिपोर्ट आई है ना, इसमें कह दिया कि हमारा दशक सबसे गर्म है, तो इसके क्या इंप्लीकेशंस हैं, हमें डरना चाहिए, खुश होना चाहिए, डरना चाहिए तो कहाँ का डरना चाहिए, क्या करना चाहिए, है ना। इसकी मुख्य मुख्य फाइंडिंग्स क्या है जो मैंने अभी बताई है ना, वो बताइएगा आप सारी की सारी, है ना। तो ये आपको इस टॉपिक के अंदर में डिस्कस करना है। समझ में आ रहा है guys? Sir opted geography optional after watching your video sir, but sir the syllabus is very vast, what to do now? ठीक है, Anmol Deep Singh, we are starting our geography optional batch from the twentieth, बीस तारीख से शुरू कर रहे हैं। एंड ट्रस्ट मी, जो ये बड़े छोटे वाली ये जो तुम्हारी प्रॉब्लम है ना, ये बड़ा सिलेबस है छोटा, मैं कह रहा हूँ जब चीज, जो चीज़ समझ में आती है ना वो फिर अपने आप बहुत आसान हो जाती है। एंड ये चीज़ मैं आपको करके दिखाऊंगा जब हम ज्योग्राफी की क्लास करेंगे, ठीक है। कब पूरा सिलेबस खत्म हो गया ना तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। And this is my guarantee and this is my commitment जो मैं आपसे कमिट कर रहा हूँ, ठीक है। यकीन मानिएगा जो मैं आपको बोल रहा हूँ यही होने वाला है।
आपको पता नहीं चलेगा कि कब ज्योग्राफी ऑप्शनल आपका खत्म हो गया, ठीक है। एंड यकीन मानिए आपको मजा भी बहुत आएगा। जितना ज्योग्राफी ऑप्शनल में you, you are going to enjoy ना, शायद ही आप किसी सब्जेक्ट में एंजॉय करोगे, ये मैं आपको बोल देता हूँ। अगला एक अभी, अ, एक बीमारी है जिसको हम बोलते हैं दोस्तों पॉम्पे डिजीज। तो पॉम्पे डिजीज के ऊपर हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो पॉम्पे डिजीज, डिजीज के अंदर जो सेल्स होती हैं वो कैसे, देखो ये नॉर्मल सेल्स हैं हमारी, ग्लाइकोजन, जी एंजाइम, ठीक है, और ये हमारी पॉम्पे सेल वाली है ग्लाइकोजन, ठीक है, दिस, ये इसके अंदर में नहीं होता, glycogen is not broken down. तो ये क्या है डिजीज, पहले समझते हैं इसका। तो निधि जो है ये, अ, इनकी पेशेंट्स हैं और इनको एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर हुआ था, 2017 में इनका जन्म हुआ था और ये जो जन्म हुआ था ये बहुत ही रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर के साथ में हुआ था और उसके बाद में ये वेंटिलेटर पे रही हैं, बहुत मतलब, अ, बुरी इनकी स्थिति रही है, ठीक है। Born with rare genetic disorder in 2017, Nidhi portable ventilator switched off during her college annual functions, sending her in a semi comatose state. 2017 में जब ये अपने कॉलेज के दौरान, अ, अ, अपने कॉलेज के एनुअल फंक्शन के अंदर में थी, तो इनका जो सेमी, अ, सॉरी जो वेंटिलेटर था, ये जो वेंटिलेटर, ये वेंटिलेटर है दोस्तों, तो ये जो है ऑफ हो गया था और ये 6 साल सेमी, अ, आपका कोमेटोज स्टेट में रही हैं और अभी इनकी डेथ हो गई है। तो इन्हीं के ऊपर है, इन्हीं को ये पेम-, रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर था, तो इसी पे हम ये सवाल कर रहे हैं, ठीक है। देखो ये हमारे टाइपिस्ट ने लिखा हुआ है सुमित सर, ठीक है। पॉम्पे डिजीज की हम बात कर रहे हैं तो रिसेंटली इंडिया का पहला पेशेंट जो है डायग्नोज विद पॉम्पे डिजीज, ये इनकी डेथ हो गई, बड़ी दुख की खबर है, लेकिन देखो फिर भी हमें पढ़ाना पड़ता है, है ना। पॉम्पे डिजीज एक बहुत ही रेयर डिजीज होता है, इनहेरिटेड डिजीज होता है, ठीक है, जो मतलब बहुत लाखों में एक बच्चों को होता है, बहुत रेयर होता है, ठीक है। ये उस डिजीज की पूरी है हिस्ट्री है। A rare genetic disorder, it is caused by deficiency of an enzyme acid alpha glucosidase. इसकी कमी की वजह से होता है। एक एंजाइम है, एंजाइम है, क्या नाम है इसका, acid alpha glucosidase. Though there is no cure for this disease, there are treatment to manage symptoms and improve the quality of life. आप इसको ठीक नहीं कर सकते, ये जेनेटिक डिसऑर्डर है, रहेगा, लेकिन हाँ इसके जो सिम्टम्स आते हैं इस बीमारी, इससे, इसकी वजह से जो आपके शरीर पे लक्षण आते हैं, आप उसको मैनेज करके आप अपनी लाइफ क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हो। It usually affect 1 in a million children, लाखों में, 10 लाख में से एक बच्चे को प्रभावित करने वाला ऐसा केस है ये। It is diagnosed by genetic and enzyme test. इसको कैसे पहचानते हैं हम, इसके लिए हम क्या करते हैं, जेनेटिक और एंजाइम टेस्ट करते हैं। Although there is no cumulative government data, about 50 individuals in India currently suffer from this disease. वैसे डेटा नहीं है कोई हमारे पास, बट लगभग मान के चलो 50 लोग ऐसे हैं आज भारत के अंदर में जिनको ये बीमारी है। इसमें क्या होता है दोस्तों, प्रोग्रेसिव मसल वीकनेस, आपकी मसल कमजोर हो जाएंगी, आपसे चलने में बहुत दिक्कत होगी, आपको सांस लेने में दिक्कत आएगी, रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस, कार्डियक कॉम्प्लिकेशन होगी, joint contractures and skeleton deformation.
Delay in achievement of motor milestones, ये सारी बातें हैं, ठीक है। ये पॉम्पे डिजीज के अंदर में होता है। तो पॉम्पे डिजीज जो है ये जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होता है, which is occurring in G A A gene. This particular gene जो है it holds the instructions for creating an essential enzyme, जिसको हमने क्या नाम दिया था, एसिड अल्फा ग्लूकोसाइडेज। तो हो क्या रहा है, एक हमारा जीन होता है हमारी बॉडी के अंदर, जब उसमें म्यूटेशन होता है, उसके अंदर में आनुवांशिक उत्परिवर्तन की वजह से हमारे बॉडी के अंदर में एक जीन होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है for the production of acid alpha gluco glucosidase. तो ये नहीं बन पाता और उसकी वजह से दोस्तों ये ऐसा होता है, ठीक है। इसको हम माल्टोज भी कहते हैं, माल्टेज भी कहते हैं इस एसिड को, ठीक है। The acid alpha gluco glucosidase enzyme operates within lysosomes, specialized structures within cells responsible for the recycling. ये जो हमारा हमने एंजाइम की बात की ना, तो ये हमारा ऑपरेट करता है किसके अंदर दोस्तों, लाइसोसोमस के अंदर, एंड ये स्पेशलाइज्ड है किसके लिए दोस्तों, रिसाइकलिंग के लिए, है ना। Under normal circumstances this enzyme's role involves breaking down glycogen, a complex sugar into the simpler glucose which serve as the primary energy source for the most cells. हमारी बॉडी जो होती है ना, उस सेल के अंदर में क्या होता है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट किया जाता है, और ये जो है ना, ये सेल जो होते हैं उसी के लिए क्या होते हैं, एंजाइम जो है उसी के लिए क्या होता है दोस्तों, ये रिस्पॉन्सिबल होता है। जब म्यूटेशन हो जाती है जी ए ए जीन के अंदर में, तो ये प्रोसेस जो है, ये ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में बदलना, ये सब नहीं हो पाता। इसकी वजह से ग्लाइकोजन जो है ना वो एक्यूमुलेट होने लगता है, ठीक है, लाइसोसोम लाइसोसोम के अंदर में, और वो बहुत हार्मफुल हो जाता है। ये जो एक्यूमुलेशन है it inflict damage on the various organ. बहुत सारी हमारी बॉडी के अंदर में ऐसे उत्तक होते हैं जिनको ये नुकसान पहुंचाता है। स्पेश विशेष रूप से हम बात करें तो कई सारी मांसपेशियों को भी ये क्या करता है, प्रभावित करता है। ये जो प्रोग्रेसिव सिम्टम्स एंड साइंस हैं, they are characteristics of Pompe disease, they arise due to this damage. जब ये उत्तक हमारे, ये जो ऑर्गन हमारे डैमेज होने लगेंगे because of the accumulation of the glycogen in the lysosomes, तो उसकी वजह से दोस्तों फिर ये सारी जो सिम्टम्स हैं ये हमें सब दिखने लगते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों Pompe disease manifest in two primary forms, ये दिखेगा कैसे? तो अगर आप बात करोगे दोस्तों ये दो प्राइमरी फॉर्म्स के अंदर में दिखेगा। एक सेकेंड रुकिएगा दोस्तों।
चलिए ठीक है, तो ये दो स्टेट में आता है। पहला होता है दोस्तों जिसको हम कहते हैं शिशु, जब होता है बच्चा छोटा होता है तो उस समय पे, मतलब इनिशियल स्टेजेस में जब बच्चे का जन्म हुआ है तो इनिशियल स्टेज पे ये सिम्टम्स आपको दिख जाएंगे, है ना। दूसरा होता है बाद में, ठीक है, डिलेड ऑनसेट इसको हम कहते हैं, देर से आना। इसके अंदर में जो सिम्टम्स होते हैं वो बाद में आते हैं, ठीक है, चाइल्डहुड में नहीं है, मतलब बच्चा जब शिशु से बड़ा हो जाता है, इन्फेंट से जब बड़ा होता है तब वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सर ट्रीटमेंट मैंने बताया, इसका ट्रीटमेंट जो है वो एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी है, ठीक है, ये की अप्रोच है इसकी। इसको हम शॉर्ट में ईआरटी कहते हैं। ईआरटी जो है it involve administering the deficient enzyme acid alpha glucosidase intravenously to aid in the breaking down accumulation of glycogen. इसमें हम क्या करते हैं ना, आपकी बॉडी के अंदर में हम बाहर से, ठीक है, इंट्रावेनस इंजेक्शन के रूप में आपको ये एंजाइम जो है ये दिया जाता है, ठीक है, आपकी बॉडी में ये एंजाइम जो है डाला जाता है और फिर वो जो ग्लाइकोजन बन रहा था ग्लूकोज में कन्वर्ट नहीं हो रहा था, फिर वो प्रोसेस आपकी क्या हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। ये इसका ट्रीटमेंट का तरीका है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, हम ग्राम मानचित्र के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कि नई कुछ शुरुआत हुई है। मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने लॉन्च किया है जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, जिसको हम बोलते हैं जीआईएस एप्लीकेशन, जिसका नाम है ग्राम मानचित्र। क्यों किया है? To encourage the special planning by the gram panchayat. आपको पता है पंचायत लेवल में बहुत सारे काम होते हैं, होते हैं पंचायत लेवल पर भी कौन सा प्रोजेक्ट कैसा चल रहा है, किसकी प्रोग्रेस क्या चल रही है, कहाँ पर क्या डेवलपमेंट है, कहाँ पर कौन कौन से असेट्स हैं हमारे, तो वो जियो टैगिंग के माध्यम से ना ये बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट हो सकता है। तो इसके लिए दोस्तों कि ग्रामीण स्तर के ऊपर जो हमारी डेवलपमेंट है और जो प्लानिंग है वो बेटर हो सके, इसलिए ग्राम मानचित्र जो है ये पंचायती राज के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। Ministry of Panchayati Raj launch the graphic आपका जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, तो इस पे बात कर रहे हैं। To encourage spatial planning by gram panchayat, हमारी जो पंचायती राज मिनिस्ट्री है उसने जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम एप्लीकेशन यानी कि ग्राम मानचित्र जो है ये लॉन्च कर दी, ऐप है बेसिकली, ये लॉन्च कर दी है दोस्तों। अब ये ऐप जब आ गई है, इंट्रोडक्शन हो गया इसका of geographic information system application Gram Manchitra by ministry of Panchayati Raj, ये बहुत सिग्निफिकेंट स्टेप माना जा रहा है दोस्तों किसमें, स्पेशल प्लानिंग के अंदर में, ठीक है। जो आपका स्थानिक योजना है, स्पेशल प्लानिंग है, उसको आगे बढ़ाने की दिशा में एक बहुत महत्वपूर्ण कदम ये माना जा रहा है। अब इसमें क्या हो रहा है दोस्तों, बात कर लेते हैं। फैसिलिटेटिंग स्पेशल प्लानिंग, तो ग्राम मानचित्र जो है ये क्या करेगा, इसके अंदर में दोस्तों जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी का हम इस्तेमाल करेंगे, है ना, और ये यूनिफाइड प्लेटफॉर्म प्रदान करेगा ग्राम पंचायत को, जिसके माध्यम से ग्राम पंचायत अपने एरिया में होने वाले जो अलग-अलग डेवलपमेंट वर्क हैं अक्रॉस द डिफरेंट सेक्टर, ठीक है, वो उनको क्या कर सकता है दोस्तों, ठीक है, वो उनको वहां पर विजुअलाइज कर सकता है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। इससे उसको मदद मिलेगी स्पेशल प्लानिंग के अंदर, ठीक है। अब देखो, क्योंकि आप देख पा रहे हो अलग-अलग सेक्टर में क्या काम हो रहा है, तो इससे ना जो दोस्तों निर्णय लेने में, डिसीजन मेकिंग जो है उसके अंदर में आपको सपोर्ट मिलेगी। इस एप्लीकेशन के माध्यम से डिसीजन मेकिंग सपोर्ट आपको मिलेगी दोस्तों ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान को, है ना, क्योंकि आप, आप अलग-अलग डिपार्टमेंट में अलग-अलग क्या-क्या विकसित डेवलपमेंटल काम हो रहे हैं वो आपकी नज़र में रहेंगे इस ऐप के माध्यम से। तो जब आपके पास डेटा रहेगा, आपको पता रहेगा, तो you can take inform decisions, है ना, आप इसे decision making inform, inform decision making कर सकते हो। M action soft mobile solution, ये ऐप लॉन्च की गई है दोस्तों। The introduction of M action soft complements Gram Manchitra by enabling easy capture of photo with geo tags. Geo tag का मतलब क्या था, फोटो खींच के, ठीक है, उस लोकेशन के साथ उसको टैग कर दिया जाता है। जैसे मान लो कहीं सड़क बन रही है, कितनी बनी उसकी प्रोग्रेस देखनी है तो फोटो खींचो, उसको जियो टैग कर दो, तो वहां पे जाके उसको चेक किया जा सकता है, ठीक है। इससे क्या होता है दोस्तों, जो असेट्स है ना हमारे जो बन रहे हैं, उससे सारी रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो होती है हमारी जियो टैग हो जाती है, ठीक है। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे। कॉम्प्रिहेंसिव असेट रिपोजिटरी बन जाती है, इससे व्यापक संपत्ति भंडार हमारे पास क्रिएट हो जाता है। Geo tagging, geo tagging assets at various stage, it creates a comprehensive repository of information. ये जो रिपोजिटरी है इसके अंदर बहुत सारे एरिया के नेचुरल रिसोर्सेज मैनेजमेंट हम कर सकते हैं, वाटर हार्वेस्टिंग, सैनिटेशन, एग्रीकल्चर, ये सारी जानकारी हमें यहाँ पे मिलेगी। इसके साथ साथ जो हमारे रिसोर्स हैं उसका हम इंटीग्रेशन कर सकते हैं इस मानचित्र, ग्राम मानचित्र की मदद से दोस्तों, है ना। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे, है ना। Geo tagging finance commission fund, देखो जो डेवलपमेंट फंड है हमारे पास, जो पैसा है जिसके हिसाब से, जिसके अंदर से हम ये डेवलपमेंट काम करते हैं, डेवलपमेंटल, तो उसका हम बेटर यूटिलाइजेशन कर पाएंगे इस geo tagging finance commission fund assets के माध्यम से, ठीक है। अब इसका महत्व क्या है सर, सिग्निफिकेंस क्या है बताइए। अगर ऐसे टूल आपको मिल रहे हैं तो आप बेटर प्लानिंग कर पाओगे, बेटर उसको क्या कर पाओगे, इंप्लीमेंट कर पाओगे। ये जो टूल है, they assist gram panchayat officials in formulating pragmatic and attainable development strategies. They offer a decision support system for drafting developmental plans, including tools to pinpoint prospective locations for the projects, track assets, estimates project cost and evaluate the project impact. ये हम कर सकते हैं इससे, ठीक है, ये सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो ये भी पंचायत से संबंधित है। पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है मुद्दा, चलिए इस पे बात कर लेते हैं जल्दी से। पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है, तो ये पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स अभी बनाने की बात हो रही है दोस्तों, ठीक है, सॉरी ये लॉन्च हो गया है, ये लॉन्च किया है, अभी बताया है, अभी पार्लियामेंट का सेशन जो है उसके अंदर में इसमें इसके बारे में बात हुई है। मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज जो है उन्होंने एक रिपोर्ट रिलीज की है पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स। अभी जो पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स है ये क्या है दोस्तों, आप नाम से ही समझ गए होंगे आप, पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स तो पक्की बात है it is a multi domain multi sectoral index. भाई इसमें कई सारी डोमेन को और कई सारे सेक्टर को हमने इन्वॉल्व किया होगा दोस्तों, है ना। उद्देश्य क्या है दोस्तों इसका बताओ, ताकि हमें पंचायत के स्तर पर जो डेवलपमेंट हो रही है, जो परफॉर्मेंस हो रही है पंचायत लेवल पर, उस प्रोग्रेस का हमें एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू जो है, ओवरऑल होलिस्टिक व्यू जो है वो हमें मिल सके, है ना। इस पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स के माध्यम से आप क्या कर पाओगे, ठीक है, आप अलग-अलग पंचायत का डेवलपमेंटल काम कहाँ चल रहा है, वो कैसे काम कर रहे हैं, ये सारी जानकारी सूचनाएं जो हैं वो आपको मिल पाएंगी। जो पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स है ना, it also take into account various socio economic indicator. भाई कई सारे सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर हैं, पैरामीटर्स हैं जिनको ये ध्यान में रखेगा, and the wellbeing and development status of the local community within its jurisdiction of panchayat. Panchayat विकास सूचकांक किसी पंचायत के अधिकार क्षेत्र के भीतर स्थानीय समुदायों की भलाई और विकास की स्थिति का आकलन करने के लिए विभिन्न सामाजिक आर्थिक संकेतों और मापदंडों का ध्यान रखेगा। मतलब जब आप ये पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स बनाओगे तो ये मैंने बताया मल्टी डोमेन है और मल्टी सेक्टोरल इंडेक्स है, मतलब हम बहुत सारी चीजों का इसमें ध्यान रखेंगे जो वहां के लोगों की भलाई से संबंधित हो। अब इसमें दोस्तों मैं आपको बताऊं तो अलग-अलग इंडिकेटर, इस ये इंडेक्स बनाया है तो इसमें हमने अलग-अलग इंडिकेटर रखे हैं, अलग-अलग संकेतक रखे हैं। वो कौन-कौन से? पहला संकेतक इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, तो हमने इसमें अवेलेबिलिटी ऑफ बेसिक एमेनिटीज जैसे road, electricity, water supply, sanitation, ये सब चीजें आती हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, उनका हम डेटा रखेंगे। हेल्थ एजुकेशन, ठीक है, health services, educational institution, literacy rate, enrolment, है ना, इनको भी हमने पंचायत डेवलपमेंट इंडेक्स में रखा है ताकि हम कंपेयर कर पाए, है ना। ये इकोनॉमिक इंडिकेटर है, फिर सोशल इंडिकेटर है, उसके बाद गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन है, फिर एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी है। ये पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है, ये पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। सारी की सारी चीजें आपको वेबसाइट पे रखी हुई हैं। जिन बच्चों को वहां से जाके नोट्स बनाना है आप नोट्स बना सकते हो, जिन बच्चों को वहां से सिर्फ कॉपी करके अपना लिखना है वो भी कर सकते हो, ठीक है। बाकी पीडीएफ आप बोलोगे तो मैं टेलीग्राम पे देता ही रहूंगा। इसका सिग्निफिकेंस क्या है दोस्तों? देखो यार, ये ऐसी चीज है जो अगर इस प्रकार के इंडेक्स बनते हैं ना, तो पहली बात तो क्या अलग-अलग पंचायत के बीच में कंपटीशन लगेगा कि अच्छा यार वो अच्छा कर रही है मैं भी अच्छा करूंगा।
बेस्ट प्रैक्टिस जो है वो हम शेयर कर पाएंगे। एक पंचायत क्या अच्छा कर रही है, किस वजह से अच्छा कर रही है, वो दूसरे के साथ हम शेयर कर पाएंगे, ठीक है। साथ साथ में क्या होगा दोस्तों, यहां पर जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, लोकल अथॉरिटीज जो हैं, उनको भी इंसाइट मिलती रहेगी इसके बारे में। उनको पता रहेगा कि भाई क्या चीज कहां पे हो रही है, कहां पे ध्यान देने की जरूरत है, कहां पे ध्यान जो है हम और देंगे तो अच्छा हो सकता है, है ना। जो डिस्पैरिटी है, हमारा जो डेवलपमेंट गोल है लोकल लेवल के ऊपर, वहां कहां कमी है, किन हमने क्या टारगेट रखे हुए हैं, उनको पूरा करने के लिए कितने एफर्ट हमें लगाने पड़ेंगे। So these are the things जिसके अंदर में इसमें हमें हेल्प मिलेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं टॉपिक में दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा free of cost digital tools for the marginalised community. Parliament के अंदर में अभी जो मिनिस्टर है इन्होंने बताया है कि जो हमारी मार्जिनलाइज कम्युनिटी है उनके लिए शिक्षा के अंदर हमने कौन कौन से ऐसे टूल्स बनाए हैं सरकार ने ताकि फ्री एजुकेशन उन तक पहुंच सके, तो उनके बारे में यहां बात की है। Ministry minister of state for education, उन्होंने एक पूरा डिटेल रिटन रिस्पॉन्स दिया है लोकसभा के अंदर में, ठीक है, कि गवर्नमेंट क्या क्या कर रही है मार्जिनलाइज कम्युनिटी को डिजिटल टूल्स प्रोवाइड करने पे ताकि उनकी शिक्षा के अंदर में बिल्कुल कोई कॉस्ट ना लगे। तो सबसे पहले इसमें महत्वपूर्ण है हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। इसके अंदर ध्यान दिया गया कि देश में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको मजबूत किया जाए, ऑनलाइन टीचिंग टूल्स जो है वो डेवलप किए जाएं, वर्चुअल लैब्स बनाई जाए, इनोवेटिव टीचिंग मेथड्स जो हैं उनके ऊपर ध्यान दिया जाए, है ना। दूसरा, मल्टीलिंगुअलिज्म को प्रमोट किया जाए। सिर्फ ऐसा नहीं है कि भाई आप हिंदी में ही पढ़ा रहे हो, इंग्लिश में पढ़ा रहे हो, रीजनल लैंग्वेजेस जो है उनके अंदर में भी टीचर टीचिंग जो है या इंस्ट्रक्शंस जो है वो दी जानी चाहिए। इसकी इंपॉर्टेंस यहाँ पे ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज में रखी है। इसके बाद इन्होंने कहा identify essential skills like digital literacy, coding and computational thinking, ठीक है, डिजिटल साक्षरता, कोडिंग और कंप्यूटेशनल सोच जैसे आवश्यक कौशलों की पहचान करना, उसको आगे बढ़ाना। पीएम ई विद्या इनिशिएटिव की बात हुई, जब हमने आत्मनिर्भर भारत अभियान लॉन्च किया था मई 17 2020 को, तब हमने पीएम ई विद्या इनिशिएटिव हम लेके आए थे। एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव एफर्ट था जिससे हम डिजिटल ऑनलाइन जो एजुकेशन है उसको हम आगे बढ़ा सकें। इसमें मल्टी मोड एक्सेस दिया गया एजुकेशन का, ठीक है, ताकि सारे स्टूडेंट्स जो है वो free across all the states जो है वो शिक्षा उन तक निःशुल्क पहुंच सके। इसके कई कंपोनेंट थे पीएम ई विद्या के, जैसे दीक्षा, जैसे क्यूआर कोडेड एन, आपका एनर्जाइज टेक्स्ट बुक, किताबों के अंदर में क्यूआर कोड दे दिया, आप उसको स्कैन करोगे ना तो वीडियो खुल जाएगी, आप उस कॉन्सेप्ट को पढ़ सकते हो। और ये जो QR coded energise text book है ये आपकी किताबों में आने वाला है, EduRathi की किताबों में। हमारी किताब के अंदर में जब आप बुक पढ़ोगे तो उस पर क्यूआर कोड होगा, अगर उस कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत आ रही है you can just scan that QR code और आपको वो कॉन्सेप्ट की वीडियो मिल जाएगी।
Expansion of DTH channels from 12 to 2000 for supplementary educations, है ना, अलग अलग लैंग्वेज में 1 से 12 तक बच्चों की पढ़ाई के लिए बहुत सारे चैनल्स यहाँ पे ओपन किए गए। Use of radio and community radio, ठीक है, CBSE podcast, Shiksha Vani, special e content for visually and hear, hearing impaired, impaired, development of the Desi and sign language, ये सारे एफर्ट इसके अंदर किए गए थे। इसके अंदर में कुछ स्किल डेवलपमेंट पे भी काम किया गया, जिसमें कहा गया 750 वर्चुअल लैब्स बनाते हैं, जिसमें 75 skilling e labs by 2023, virtual labs for science and mathematics 6 से 12वीं क्लास तक, skilling e labs for stimulating learning, stimulating, simulated learning, training for teachers conducted through the PM e Vidya DTH TV channels, है ना। इसके अलावा information communication technology digital initiatives under the Samagra Shiksha Abhiyan, है ना, इसकी बात की गई। It cover government and aided school जैसे क्लास 6 से क्लास 12 तक, financial assistance for establishing ICT labs and smart classroom, ये सारे सारे काम किए गए, है ना। अब आप कहोगे सर हमें क्यों पढ़ा रहे हो, ये तो सारा बड़ा फैक्चुअल सा लग रहा है, हमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। भाई इसलिए बता रहा हूँ, कल को ई लर्निंग के ऊपर में आपको लिखना हो, मेंस में जो लिखना ही होगा, तो आप कहाँ से कंटेंट लाओगे, then this will help you, ठीक है, ये आपको हेल्प करेगा। डन। अगले टॉपिक पे चलते हैं। इस पे साथी पोर्टल की बात की गई है, ये भी आईआईटी कानपुर की कोलैबोरेशन के द्वारा डेवलप की गई है। जो स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये उस एग्जाम में मदद करेगी दोस्तों, ठीक है। बीटा संस्करण पर वर्तमान में देश भर के अंदर छात्रों की प्रतिक्रिया एकत्रित की जा रही है, इस पे फीडबैक लिया जा रहा है इसका बीटा वर्जन के ऊपर। आगे बात करते हैं दोस्तों, तो लाकदोंग टर्मरिक, ये बेसिकली एक प्रकार की क्या है, टर्मरिक मतलब हल्दी है, तो इसको जीआई टैग मिला। अभी मेघालय के लाकदोंग टर्म, टर्मरिक जो है ना, ठीक है, लाकाडोंग हल्दी को भौगोलिक संकेत जीआई टैग से सम्मानित किया गया है। ये जो हल्दी है ना दोस्तों, ये एक विशेष किस्म की हल्दी है दोस्तों, ठीक है, ये बहुत स्पेशल वैरायटी की है, इसको नाम दिया गया कुरकुमा लोंगा। ये मुख्य रूप से आपका जो लाकाडोंग एरिया है ना, जैंतिया हिल्स का मेघालय, वहां पर ये पाई जाती है। इस टर्मरिक के अंदर में ना अगर आप देखोगे तो बहुत वाइब्रेंट येलो कलर है और इसमें क्यूरक्यूमिन कंटेंट सबसे ज्यादा होता है। हल्दी में क्यूरक्यूमिन होता है और क्यूरक्यूमिन, क्यूरक्यूमिन जो होता है ना, ये बहुत ही एक्टिव कंपोनेंट होता है। इससे बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं। हल्दी से होते हैं ना, हल्दी, तो हल्दी से वो हेल्थ बेनिफिट क्यों होते हैं? क्योंकि हल्दी में क्यूरक्यूमिन होता है, इसी से वो हेल्थ बेनिफिट हमें होते हैं। क्यूरक्यूमिन जो है एक बायोएक्टिव कंपाउंड है दोस्तों, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती है, ठीक है, इसमें anti inflammation, anti inflammatory property पाई जाती है। इसी से हमें हल्दी से वो लाभ मिलते हैं। अगर आपसे कोई पूछे क्यूरक्यूमिन क्या है, तो एक ये पॉलीफिनॉल होता है दोस्तों। अभी पॉलीफिनॉल आपकी वो केमिस्ट्री वगैरह के अंदर है, ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर, ठीक है, फिनॉल, ठीक है, पॉलीफिनॉल वहीं से होगा। तो फिनॉल जो होता है दोस्तों, इसके अंदर में कई सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, इसके कई सारी सेलुलर लेवल पे हम देखते हैं ना, तो इसमें बहुत सारी एक्टिविटी ये शो करता है।
बहुत रिनॉन है एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट्स के लिए, ठीक है। आपकी बॉडी में मान लो कोई इन्फेक्शन हो जाता है, कोई सूजन आता है, कहीं पे जलन होती है, उन सबको ये ठीक करता है। हल्दी लेते हैं ना। It also act as potent antioxidant. हमारी बॉडी में जो फ्री रेडिकल्स बनते हैं ना, जो स्ट्रेस होता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, उसको ये दूर करता है। इनफैक्ट कुछ समय पहले ना, अभी तो एक रिसर्च आई थी जिसमें क्यूरक्यूमिन के अगेंस्ट में लिखा था, नहीं तो भारत के अंदर में क्यूरक्यूमिन की मेडिसिन बहुत ज़्यादा प्र-, मतलब प्रमोट होने लगी थी, बहुत ज़्यादा क्यूरक्यूमिन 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 सब हो रहा था। ये जीआई टैग के बारे में है, ठीक है। तो this is all from the today's class. Content आपका ऑलरेडी अपलोडेड है ऑन द वेबसाइट, आप करंट अफेयर के सेक्शन में जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। जितना भी हमारा, अ, एडिटोरियल है वो सारा का सारा हिंदी इंग्लिश में कंप्लीट है, ठीक है। करंट अफेयर जो है वो भी कल तक, ठीक है, अभी ये तो है, बाकी जो बचा हुआ है वो कल तक हो जाएगा और फिर डेली बेसिस पे आपके करंट अफेयर जो है वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। बाकी ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इस पे फॉलो कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है जिस पे आपको जुड़ना है, बट इसको चेंज करना पड़ेगा, ये चेंज हो गया है, Sumit dot Rathi double I dash underscore ये हो गया, ये कल मैं चेंज करूंगा इसको। बाकी दोस्तों जुड़िए हमारे साथ, ये हमारा फ़ोन नंबर है। अगर आप किसी भी प्रकार के हमारे टारगेटेड, अ, जो बैच है उससे जुड़ना चाहते हैं, हमारी मेंबरशिप्स के साथ जुड़ना चाहते हैं और बहुत ही फोकस तरीके से आप हमारी तैयारी, अ, करना चाहते हैं हमारे साथ मिलके, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं EduRathi प्लेटफॉर्म के ऊपर। हमारा यूट्यूब चैनल जिस पे अभी हम देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आप हमारे साथ EduRathi डॉट कॉम पे जुड़िएगा और साथ ही साथ में आप हमें फॉलो भी कर लीजिएगा। हमारी ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लीजिएगा, EduRathi डॉट कॉम पे अपने आप को लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। Now on this note we are ending this session. Thank you very much. उम्मीद करता हूं सेशन पसंद आया आपको। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं कल सुबह मॉर्निंग में आठ बजे अपनी सुबह करंट अफेयर क्लास के लिए। कल मिलेंगे दोस्तों, कल क्लास होगी अपनी सुबह मॉर्निंग में आठ बजे, मिल लेना।